Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ mouth pigmentation के बारे में। ये mouth pigmentation होता क्या है? आपने बहुत सारे लोगों के फेस पर देखा होगा कि उनका पूरा फेस गोरा होता है, पूरे फेस एक, पूरे फेस में ग्लो रहता है, क्लीन रहती है, पर जो लिप्स के आसपास के एरिया है वो पूरी तरह से डार्क होती है, पिगमेंटेड होती है। इसे हाइड करने के लिए हम मेकअप में कंसीलर यूज़ करते हैं, पर अगर आप चाहें तो कुछ घरेलू उपाय अपनाकर अपने उस डार्कन एरिया को लाइटन कर सकते हैं, अपने पिगमेंटेड एरिया को हटा सकते हैं, जिससे आपका पूरा फेस एक इवन टोन नज़र आएगा। अगर इन सब चीज़ों की वजह से आप भी परेशान हैं तो आज की मेरी वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। आज जो डीआईवाई मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इसे यूज़ करने के बाद आपकी डार्कन एरिया धीरे धीरे लाइटन होगी एंड आपके पूरे फेस एक इवन टोन हो जाएगी। आपकी स्किन के जो भी डेड स्किन की लेयर है वो हट जाएगी एंड आपका फेस पूरी तरह ग्लोइंग स्किन दिखाई देगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उससे मिस ना कर पाएँ। आप चाहे तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा मेरा इंस्टा आईडी मैं आपको मेंशन कर दूंगी। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ, ये मैंने एक चम्मच चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसके जगह बेसन का यूज़ भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, मैंने टमाटर का इस तरह से इसका जूस निकाल लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ टी स्पून टमाटर का जूस। आप इसके जगह नींबू का यूज़ भी कर सकते हैं, पर अब बहुत सारे लोगों को नींबू से कुछ एलर्जी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैं यहाँ टमाटर का जूस यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ ही हमें इसमें ऐड करना है वो है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमें वन टीस्पून यूज़ करना है। इतना रोज़ वाटर मैं इसमें डाल दूँगी। आपको इसकी एक अच्छे से पेस्ट बना लेनी है। पेस्ट बनाने में अगर आपको और भी रोज़ वाटर यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं। आपको ना ज़्यादा बहुत थिक ना बहुत वाटरी कंसिस्टेंसी रखनी है, आपको कुछ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। ये हमारा पेस्ट बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है।
अब आपको अपने लिप्स के, के आसपास वाले एरिया जहां आपकी स्किन डार्क है वहां इसे अच्छे से उंगली की हेल्प से अप्लाई कर लेना है, अच्छे से लगा लेना है एंड उसके बाद पाँच मिनट तक आप इसे सूखने दें। जब ये पाँच मिनट के बाद सूख जाए तो आप इसे स्क्रब करते हुए रिमूव करें। बहुत हल्के हाथों से इसे आपको स्क्रब करना है, बहुत रगड़ के मत कीजिएगा, पर आपको इसे हल्के हल्के हाथों से स्क्रब करते हुए दो से तीन मिनट तक आप इसे स्क्रब कीजिए। उसके बाद अपने फेस को धो लीजिए। चावल का आटा मैंने इसमें इसलिए यूज़ किया क्योंकि चावल का आटा आपके स्किन से जो भी आपके स्किन की डेड स्किन की लेयर होती है उन सबको हटाने में बहुत हेल्प करता है। टमाटर आपके स्किन में जो भी डार्क एरिया होती है उसे लाइटन करने में हेल्प करता है, जिससे आपकी स्किन की डार्कनेस ख़त्म होती है और वहाँ की स्किन आपकी लाइट होती है। And rose water rose water आपके स्किन को बहुत फ्रेश करता है। तो इन तीनों को मिल मिक्स करके मैंने बहुत ही अच्छी रेमेडी बताई है। यह आपके जो भी डेड स्किन की लेयर है उसे भी निकाल देगी, तो आपके स्किन को लाइट करेगी, आपकी स्किन इवन टोन हो जाएगी, आपके फेस की स्किन, आपके लिप्स के आसपास की स्किन बिल्कुल एक जैसी हो जाएगी। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे डेली लगा सकते हैं, अगर टाइम नहीं है तो वीक में दो से तीन बार तो ज़रूर लगाइए। आप इसे यूज़ करने के बाद देखेंगे कि धीरे-धीरे आपकी स्किन लाइट होगी, आपकी स्किन की डार्कनेस ख़त्म होगी। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, तो आप इसे ट्राई कीजिए एंड ट्राई करने के बाद आपको ये कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आई होप कि ये रेमेडी, ये पैक आप सबके लिए बहुत यूज़फुल रहे, आप सबके लिए बहुत हेल्पफुल रहे। मेरी वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.